Dear students, good morning. I hope you are fine. बेटा फिर से हमारी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। आई होप कि आप इन्हें ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे और अपना काम ठीक समय पर पूरा कर लेंगे बेटा। टुडे वी विल स्टार्ट बेटा चैप्टर 18 इन SST, ठीक है। और ये है बेटा India Villages and Panchayat, India के गांव और Panchayat बेटा, ठीक है। अब देखिए बेटा इसके अंदर क्या है। Majority of people in India live in villages. Majority mean ज़्यादा संख्या में बेटा, ज़्यादा संख्या में इंडिया के लोग गांव में रहते हैं। The lifestyle and surrounding of the people of villages are different from those living in the cities and urban areas. क्या कि इनके जो लाइफस्टाइल मीन्स रहने का तरीका, and surrounding of the people और आसपास जो हमारे लोग रहते हैं वो लोग, ठीक है। क्या कि गांव के अंदर जो लोग रहते हैं उनके रहने का तरीका और उनके आसपास जो लोग रहते हैं उनके रहने का जो वे है ना बेटा वो डिफरेंट अलग है। किन से अलग है बेटा? उन लोगों से जो सिटीज़ में रहते हैं, शहरों में रहते हैं या शहरी क्षेत्र में जो भी लोग रह रहे हैं ना बेटा उनसे ये अलग है बेटा, ठीक है। गांव के लोगों का जो रहन सहन होता है ना वो सिटी के लोगों से बेटा अलग होता है। The percent, the percentage of rural population is 68.70%। इसका मीन क्या है बेटा कि रूरल मीन होता है ग्रामीण, गांव के लोगों, ठीक है, गांव के लोगों की जनसंख्या मीन्स जो ग्रामीण क्षेत्र में जो लोग रह रहे हैं बेटा उनकी जनसंख्या जो है सिटी में जो लोग रह रहे हैं उनसे ज़्यादा है, और वो है बेटा 68.70 के आसपास। मीन्स 100 में से 68 मीन्स 68 69 लोग 100 में से 69 लोग तो गांव में रह रहे हैं, बाकी जो बच गए ना वो कहाँ रह रहे बेटा, सिटी में रहते हैं। आगे देखिए, most of the Indian villages are small and scattered. Scattered होता है बेटा बिखरे हुए। ज़्यादातर बेटा जो गांव के, जो गांव है ना इंडिया के वो छोटे हैं और क्या है बेटा स्कैटर्ड, बिखरे हुए। बिखरे हुए का मीन है बेटा यहाँ पर कि वो दूर दूर है, ठीक है, वो दूर दूर है बेटा, नज़दीक नहीं है। आगे देखिए, आगे है बेटा देखिए, their population is also in few hundred, और इनकी जो जनसंख्या है ना बेटा फ्यू हंड्रेड्स, कुछ सैकड़ों में ही है, ठीक है, हजारों में नहीं है, सैकड़ों में ही है, किसी में 600, 700, 800 लगभग ऐसे लोग रहते हैं, ठीक है। छोटे गांव हैं और बिखरे हुए, मीन्स उनको गांव में भी बेटा क्या बस्ती वो बना दी गई है कि जैसे ये कहा जाता है कि ये गांव है और इसकी दूसरा छोटा सा गांव उसके पास में और बसा लिया जाता है, ठीक है। Generally the houses are made up of mud and are called kacha house. और बेटा सामान्यतः यहाँ के जो घर है ना वो मड कीचड़ के बने होते हैं, मीन्स कच्चे घर होते हैं, कच्चे घर यहाँ बने हुए होते हैं बेटा, ठीक है। आगे देखिए बेटा, Many villages are not connected with pakka metal roads. कई गांव बेटा ऐसे हैं जो कनेक्ट नहीं जुड़े हुए हैं पक्का मेटाल रोड होते हैं बेटा, पक्के रोड जो कि हमारे ये तारकोल और कंक्रीट वगैरह से बनते हैं ना बेटा, ये वाले रोड, ठीक है, इनसे नहीं जुड़े हुए मीन्स कच्चे रोड हैं। The modes of transportation are bullock cart and camel cart. और बेटा यहाँ पर जो यातायात का साधन है ना ज़्यादातर यहाँ पर बुलोक बैलगाड़ी या ऊंट गाड़ी का यूज किया जाता है बेटा, ठीक है, ये है बेटा। आगे देखिए, आगे हम करते हैं बेटा, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। A few India villages are large, कुछ बेटा इंडिया के गांव ऐसे भी हैं जो बड़े हैं। सच Villages है ह्यूज पॉपुलेशन, और इनकी जो बेटा जो जनसंख्या है ना वो ज़्यादा है। कुछ गांव बेटा बड़े भी हैं जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है। These villages provide all the facilities to fulfil the requirement of their people. और बेटा ये जो गांव है ना ये हर सुविधा प्रदान करने की कोशिश करते हैं और उनकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं कि इनकी बेटा लोगों की, गांव के जो लोग हैं ना बेटा, गांव में जो लोग रह रहे हैं उनकी ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करते हैं बेटा, ठीक है, उन्हें प्रदान करते हैं और उन्हें हर सुविधा देने की कोशिश करते हैं बेटा। They have all facility like primary and high schools. और यहाँ पर बेटा क्या कि सभी फैसिलिटी जैसे कि प्राइमरी और हाई स्कूल की सुविधा होती है बेटा, हेल्थ केयर सेंटर स्वास्थ्य केंद्र होते हैं बेटा जहाँ पर लोगों के ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट किया जाता है बेटा। डिफरेंट मान लो किसी को कोई बीमारी हो जाती है बेटा तो यहाँ पर हेल्थ केयर सेंटर है जहाँ पर उनको दवाइयाँ वगैरह प्रोवाइड की जाती हैं बेटा। आगे देखिए, पोस्ट ऑफिस, यहाँ पर बेटा डाकघर भी है, ठीक है, डाकघर की भी सुविधा है। लोकल शॉपिंग प्लेसेस, यहाँ पर बेटा कि हम छोटा मोटा सामान खरीद सके ऐसे शॉपिंग के प्लेसेस भी हैं बेटा, दुकानें भी हैं, पुलिस चौकीज भी हैं बेटा। मान लो किसी के यहाँ झगड़ा वगैरह हो जाता है तो बेटा उसका निपटारा करने के लिए यहाँ पुलिस चौकी भी है। विलेज कोऑपरेटिव बैंक्स भी हैं बेटा, यहाँ पर बेटा बैंक भी है, जैसे ग्रा-, गुड़गांव ग्रामीण बैंक हो गया बेटा, ये विलेज कोऑपरेटिव बैंक में आते हैं, तो बेटा ये बैंक भी है, ठीक है। आगे देखिए, all these facilities are provided by the administrative unit which is called village panchayat. अब बेटा विलेज Panchayat क्या होती है बेटा, आप भी बेटा गांव में रहते हैं, आपको पता भी होगा, नहीं पता है तो अपने पेरेंट्स से पूछिए बेटा कि बेटा जो विलेज Panchayat होती है ना, ये एक ऐसी यूनिट होती है बेटा, एक ऐसी प्रशासनिक यूनिट होती है जो गांव के लोगों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए और उन्हें फैसिलिटी प्रदान करने के लिए क्या करती है, कोशिश करती है और उन्हें वो प्रदान करवाती है बेटा, ठीक है। जो भी कमी होती है उसको पूरा करने की संभव कोशिश करती है बेटा, ठीक है। तो बेटा यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि विलेज क्या होता है बेटा। विलेज वो प्लेस होता है जहाँ पर एक गांव के ज़्यादातर लोग रहते हैं, ठीक है। और इसके अंदर बेटा क्या कि एक विलेज Panchayat होती है जो क्या करती है बेटा, जो लोगों की ज़रूरतों को पूरा करती है और उन्हें फैसिलिटी प्रदान करवाती है बेटा, ठीक है, ओके। आगे देखिए बेटा, what is a village panchayat. एक विलेज Panchayat क्या होती है? Every family has a head who takes care of the needs of all the members. क्या कि बेटा आपको पता है प्रत्येक परिवार में एक हेड होता है, मुखिया होता है प्रत्येक परिवार का, ठीक है। और वो क्या करता है बेटा, उस परिवार में जो भी मेंबर्स, जो भी सदस्य होते हैं ना, उनकी ज़रूरतों को पूरा करता है, ठीक है। आपके दादाजी हैं, जैसे आपने कहा कि दादाजी मेरे को नोटबुक चाहिए, वो ला के देंगे, या कुछ और सामान मंगवाया आपने, वो सारी चीज़ें वो ला कर देंगे। इसी तरह से घर में मान लो कुछ और रिक्वायरमेंट आ जाती है तो वो भी दादाजी क्या करते हैं, लाते हैं, ठीक है। तो घर का जो बड़ा सदस्य होता है ना बेटा, हेड होता है, वो घर के सभी सदस्यों की ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सभी की रिक्वायरमेंट सुनते हैं और उन्हें पूरा करते हैं। इन the same way, ठीक बेटा, इसी तरीके से क्या कि somebody has to take care of the general needs of people living in village, ठीक है, टाउन्स एंड सिटीज। क्या कि इसी तरीके से बेटा सेम कि अगर मान लीजिए गांव के अंदर या सिटी के अंदर या कस्बों के अंदर जो भी लोग रहते हैं ना बेटा, उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए क्या कि जो बॉडी वर्क करती है ना, उसे क्या कहा जाता है, विलेज Panchayat कहा जाता है।
Their important needs are clean drinking water. उनकी जो मेन ज़रूरतें वो क्या होती है बेटा? क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, पीने का पानी हो और वो साफ हो। इलेक्ट्रिसिटी, बिजली की सुविधा हो, स्कूल हो, डिस्पेंसरी क्या होती है बेटा? औषधालय, ठीक है, ये छोटे छोटे जो औषधालय चिकित्सालय ना वो हो बेटा। या ड्रेनेज फैसिलिटी, ड्रेनेज होता है बेटा क्या कि जो गंदा पानी निकलने की जगह होती है ना वो, तो वो गंदा पानी निकलने की भी फैसिलिटी होनी चाहिए बेटा, ठीक है। तो बेटा ये क्या है, ये लोगों की मेन ज़रूरतें हैं। लोगों की मेन ज़रूरतें क्या क्या होती है बेटा, ये जो है वो है बेटा एक तो पीने का पानी होना चाहिए, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर बहुत ज़रूरी है। इलेक्ट्रिसिटी बिजली होनी चाहिए बेटा, एमिनी, ठीक है, स्कूल्स होने चाहिए बेटा, डिस्पेंसरी होनी चाहिए, ड्रेनेज फैसिलिटी, गंदा पानी निकास निकलने के लिए बेटा सही से अच्छे से नालियाँ बनी होनी चाहिए ताकि गंदा पानी इकट्ठा न हो, गलियों में इकट्ठा न हो और वो गांव से बाहर चला जाए बेटा। These are the civic amenities, और ये क्या है बेटा, मेन मुख्य सुविधाएं होती है लोगों के लिए, ये बहुत ज़रूरी है बेटा। और ये किसके द्वारा पूरी होती है बेटा, ये होती है लुक आफ्टर the panchayat और ग्राम सभा। और इनको कौन पूरा करता है बेटा, Panchayat या ग्राम सभा पूरा करती है बेटा। Panchayat को ही ग्राम सभा कहा जाता है। ओके, अब देखिए बेटा विलेज Panchayat, विलेज Panchayat देखिए बेटा, there are six lakh thirty eight thousand five hundred ninety six of villages in our country, ठीक है। हमारे देश में लगभग बेटा six lakh thirty eight thousand five hundred ninety six गांव हैं बेटा, छोटे मोटे करके बेटा टोटल इतने गांव हैं लगभग, ठीक है। They have panchayat of they have panchayat और द ग्राम सभा, और इन सभी की बेटा अपनी एक Panchayat होती है, एक ग्राम सभा होती है। आगे देखिए, its member are the panches, और बेटा इस Panchayat के जो मेंबर्स होते हैं ना उन्हें पंच कहा जाता है बेटा। आपने देखा होगा बेटा कि आपके गांव में जब चुनाव होते हैं तो वहां पर पंच और सरपंच का चुनाव होता है, ठीक है। और लोग क्या करते हैं बेटा, वोट डालने के लिए जाते हैं और वोट डाल करके अपना सरपंच अपने पंच को इलेक्ट करते हैं बेटा, चुनते हैं, ठीक है। और आपको नहीं पता है तो आप अपने पेरेंट्स की हेल्प लीजिएगा कि Panchayat और इसमें पंचों का चुनाव कैसे होता है, वो आपको जरूर बताएंगे बेटा, ठीक है, उनको इस बारे में सारा पता है। आगे देखिए, they are elected by the people of the village village who are more than eighteen years of age. अब बेटा ये आपको समझने का है यहाँ पर कि ये किसके द्वारा चुने जाते हैं बेटा, ये उन लोगों के द्वारा चुने जाते हैं बेटा जिनकी एज 18 साल या इससे ज़्यादा हो चुकी है, ठीक है, ज़्यादा के।
इससे छोटी एज के बेटा जो मेंबर्स होते हैं ना, जो बच्चे होते हैं, वो वोट नहीं डाल सकते, केवल वही वोट डाल सकते हैं जिनकी एज 18 या 18 से ज़्यादा है बेटा, ठीक है। तो आपको यहाँ से क्या क्वेश्चन है बेटा कि who elect the members of Gram Sabha या ग्राम Panchayat के मेंबर्स को कौन इलेक्ट कर सकता है बेटा? वो कर सकते हैं बेटा people who are more than 18 years, ठीक है। They there must be at least one women member in the Gram Panchayat. और बेटा कम से कम क्या कि जो ग्राम Panchayat के जो मेंबर्स होते हैं ना, कम से कम उनमें एक वुमेन भी होनी चाहिए, औरत भी होनी चाहिए बेटा, ठीक है। एक फीमेल वुमेन भी उसकी में एक पंच होनी चाहिए बेटा, ठीक है। आगे देखिए, the elected members using themselves elect their pradhan और सरपंच। क्या कि जो इलेक्टेड मेंबर्स है ना बेटा, फिर जब ये वोट डालते हैं तो जो इलेक्टेड मेंबर्स है ना वो फिर अपना प्रधान और सरपंच करता है बेटा। इसमें दिया हुआ है कि जो इलेक्टेड मेंबर्स, जो पंच हम चुनाव करते हैं ना, वो पंच अपना एक सरपंच चुनते हैं बेटा, ठीक। उनमें से एक मुख्य मुखिया बना दिया जाता है जिसे सरपंच या प्रधान कहा जाता है। लेकिन बेटा ऐसा नहीं है, हम जब वोट डालने जाते हैं ना बेटा, तो उसमें क्या होता है कि हम सरपंच के लिए अलग मेंबर्स उठते हैं, पंचों के लिए अलग, और हम वोट डालते हैं तो जिसके वोट सबसे ज़्यादा होते हैं ना बेटा, उसको सरपंच चुना जाता है। इसमें ये दिया हुआ है कि जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं ना, जो इलेक्टेड पंच, वही सरपंच चुनते हैं। लेकिन बेटा नहीं, आजकल हम देखते हैं, हमने भी वोट डाली है, हम भी जाते हैं अपने पेरेंट्स से पूछना कि सभी क्या करते हैं, जो भी 18 इयर्स से अबव हैं वो वोट डालने जाते हैं और वो फिर जिसके पक्ष में ज़्यादा वोट जाते हैं ना उसी को अपना सरपंच चुनते हैं, इलेक्टेड मेंबर नहीं चुनते हैं बेटा, ठीक है। आगे देखिए, the village panchayat make suitable arrangements. अब बेटा देखिए कि विलेज Panchayat गांव में किस किस का अरेंजमेंट करवाती है, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए बेटा, the cleanness of village, ये गांव की सफाई करवाने का प्रबंध करवाती है। Digging wells to provide clean drinking water, ये बेटा ड्रिंकिंग पीने का पानी प्रबंध का प्रबंध करवाने के लिए क्या करते हैं बेटा, कुएं वगैरह खुदवाती है। Light on the road and streets at night, रात के समय में रोड के ऊपर गलियों में बेटा रोशनी हो, इसके लिए लाइट का प्रबंध करती है बेटा। Construction and repair the roads inside the village, गांव के अंदर जो बेटा रोड होते हैं उनको बनाने का काम करवाती है। बेटा अगर टूट फूट हो जाती है उन्हें मरम्मत करवाती है, उनकी रिपेयरिंग भी करवाती है, ठीक है।
आगे देखिए running of the primary school बेटा ये प्राइमरी स्कूल चलवाती है बेटा। Running the adult education centre adult होते बेटा क्या? प्रौढ़ शिक्षा। जो लोग जैसे बूढ़े हैं बेटा, आपको पता है कि पहले लोग बहुत कम पढ़ते थे तो बूढ़े लोगों को शिक्षा प्रदान करने के लिए बेटा जो बड़े लोग हैं, उनके लिए अडल्ट एजुकेशन सेंटर खोले, खोलते हैं बेटा और वो शाम के समय बेटा उनको एजुकेशन देते हैं। Providing medical help to sick persons और क्या करते बेटा, जो बीमार व्यक्ति हो जाते हैं ना, जो व्यक्ति बीमार है उनको प्रोवाइड करवाती हैं। मेडिकल हेल्प देते हैं बेटा, ठीक है? उन्हें दवाइयों का प्रबंध करवाती है या उनका ट्रीटमेंट का प्रबंध करवाती है बेटा, ठीक है? सेटिंग डिस्प्यूट अमंग विलेजेस, ठीक है? ये क्या करती है? विलेजेस गांव के लोगों के बीच में क्या करती है? डिस्प्यूट करवाती है बेटा, ठीक है? उनकी सेटिंग करवाती है, उनकी हेल्प करवाती है किसी भी मामले में। Help the villagers in controlling the disease और विलेजर्स की हेल्प करती है बेटा बीमारियों को पर नियंत्रण करने के लिए। कई बार क्या होता है कि गांव में जैसे बीमारियां फैल जाती हैं, मलेरिया वगैरह फैल गया, जैसे मच्छर वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं तो वहाँ दवाई वगैरह छिड़कवा कर बेटा, और जो गांव में मान लो कहीं गड्ढे वगैरह है, पानी वगैरह भर जाता है जहाँ पर मच्छर पैदा हो जाते हैं, तो उनको क्या करवाते हैं, गड्ढों को भरवा करके बेटा वहाँ पर साफ सफाई का प्रबंध करवाती है गंदगी वाली जगह पर, जिससे कि मच्छर मक्खी नहीं हो बेटा और वहाँ पर फिर बीमारियाँ नहीं फैले बेटा, ठीक है। तो बेटा आपको समझ में आ गया होगा कि विलेज Panchayat क्या होती है, सरपंच कौन होता है बेटा, क्या क्या हेल्प करती है गांव के लोगों के लिए ये, ठीक है, क्या क्या फैसिलिटी प्रदान करवाती है बेटा एक विलेज Panchayat गांव में बेटा। आपको बेटा क्या करना है, आज ये चैप्टर यहीं तक पढ़ना है और अच्छी तरह से बेटा समझ लेना है, ठीक है, आपको यहाँ तक करना है, ठीक है। ये सारी जो फैसिलिटी है ना, जो जो प्रबंध करवाती है बेटा, क्या क्या अरेंजमेंट, ये भी आपको बेटा पढ़ना है, आपको ये ध्यान से पढ़ना है बेटा। I hope कि आप इसे अच्छे से करेंगे बेटा। आज का आपका यही वर्क है बेटा। Thanks.